जय हिंद साथियों, तो आइए आज का सेगमेंट शुरू करते हैं। आज के सेगमेंट में हम देखेंगे Ambedkar nagar, जिसको राम मनोहर lohiya का जन्म जिला माना जाता है। यहाँ पर ही जो समाजवादी थे, सोशलिस्ट आइडियोलॉजी मानने वाले थे राम मनोहर lohiya, और जिन्होंने विदेश विदेशों में भी रहकर पढ़ाइयाँ की थी, तो उनका जन्म Ambedkar nagar में ही हुआ था। ये उत्तर प्रदेश का एक ज़िला है। पहले ये अयोध्या के ज़िले के अंतर्गत आता था, लेकिन बाद में इसको अलग कर दिया गया और शुरुआत में दो ही तहसीलें थीं, लेकिन बाद में और बढ़ाई गई जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ती गई और लोगों की वहाँ की जो डिमांड बढ़ती गई, वैसे वैसे सारी चीज़ें होती गई। तो अभी आइए देखते हैं इसके बारे में। ये अगर आप देखें तो इसमें यहाँ पर है, ये जो रेड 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 से घेरा हुआ है, ये है डिस्ट्रिक्ट। और इसके आसपास देखेंगे तो गोरखपुर है, बस्ती है, फैज़ाबाद है, सुल्तानपुर है, जौनपुर है, आजमगढ़ है, मऊ है। तो इस तरह से आसपास के हैं। और Ambedkar nagar का अगर आप मैप देखेंगे तो इंडिया में ये उत्तर प्रदेश है और उत्तर प्रदेश में जो पूर्वांचल का एरिया है, इसको पूर्वांचल कहा जाता है इस वाले एरिए को। इधर वेस्टर्न यूपी है, तो ईस्टर्न यूपी में यहाँ पर है ये ज़िला। तो एक तरह से आप आपको मोटा मोटा अब इसमें माइंड मेकिंग भी हो जाएगा कि यहाँ पर ये लोकेटेड है। और इसके साथ में राजकीय डॉक्टर अंबेडकर उद्यान है, ये अंबेडकर पार्क है। और ये एनटीपीसी जो नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन है, उसका भी यहाँ पे आ, काम है। और एक lohiya भवन है। मैंने जैसे पहले ही बताया था कि जो राम मनोहर lohiya थे उनका जन्म यहाँ हुआ था, तो उन्हीं को समर्पित ये lohiya भवन है। और अगर हम यहाँ की बात करें, एक नज़र डालें कि कितना एरिया है, तो 2350 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में इस फैला हुआ है ज़िला। पॉपुलेशन है करीब करीब तेईस लाख संतानवे हज़ार आठ सौ अट्ठासी। लैंग्वेज है हिंदी और अवधी। अवध प्रांत में आता है, एक तरह से अवध रीजन में आता है, तो अवधी बोली जाती है। और विलेज हैं सत्रह सौ संतावन, मेल हैं बारह लाख बारह हज़ार चार सौ दस और फीमेल हैं ग्यारह लाख पिचासी हज़ार चार सौ अठहत्तर। और इसी के साथ में पब्लिक यूटिलिटीज़ से रिलेटेड यहाँ पे छः बैंक हैं, इलेक्ट्रिसिटी के लिए दो है, म्यूनसिपालिटीज़ पाँच हैं, कॉलेज तीन हैं और हॉस्पिटल दो हैं।
और अगर बात करें विलेजेस की तो सत्रह सौ सत्तावन विलेजेस हैं, पाँच म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है और नौ पुलिस स्टेशन है। और इसके साथ में अगर हम देखें कि यहाँ पर जो पॉलिटिक्स है वो कैसे है तो यहाँ पर जो लोकसभा की कंस्टिट्यूएंसी है उसमें राकेश पांडे बहुजन समाज पार्टी से 2019 के टिकट पे जीते थे। और अगर कंस्टिट्यूएंसी की बात करें, जो लोकसभा सीधे संसद में भेजता है और जो कंस्टिट्यूएंसी है ये आ, किसी भी कैंडिडेट को वहाँ की जो आ, लक, जैसे लखनऊ उत्तर प्रदेश की राजधानी है तो एम वहाँ का एमएलए चुन के जाएगा। तो एमएलए की जो सीटें हैं ये हैं आलापुर, खतेहरी, टांडा, जलालपुर, अकबरपुर। तो ये इतनी सारी सीटें हैं। और इसके साथ में अगर हम देखें, पहले तो ये वैसे ही है कि पूरे देश के नज़रिए से अगर देखा जाए तो उस सेंस में है। अभी यहाँ की लोकसभा की मैं दूसरे स्लाइड में दिखाऊंगा। तो जो पहली, जैसे अभी ये चल रही है सत्रहवीं लोकसभा है का सेशन चल रहा है, तो सत्रहवीं और सोलहवीं दोनों में नरेंद्र मोदी ने लीड किया है और अभी भी कर रहे हैं। अभी 2024 तक इसका इनका टर्म है। तो अभी पहली जो थी वो पहली और दूसरी जवाहरलाल नेहरू, और फिर तीसरी जवाहरलाल नेहरू, और तीसरी के ही मिड में लाल बहादुर शास्त्री को बनाया जाता है 1962 में, और फिर इंदिरा गांधी बनती हैं। और जवाहरलाल नेहरू की डेथ है ये होती है 1964 में, मतलब 62 में तो इंडिया चाइना वॉर होता है, और फिर 64, 65 में पैंसठ की लड़ाई होती है पाकिस्तान से, तो उस तरह की होते हैं। लेकिन जवाहरलाल नेहरू की जो डेथ है ये होती है 1964 में, और उस समय इंडिया के पास में एक तो जय जवान जय किसान का नारा देते हैं लाल बहादुर शास्त्री। उस नारे से ही आप देख सकते हैं कि जय किसान और जय जवान की बात हो रही है, मतलब बॉर्डर पर भी सिक्योरिटी थ्रेट है। चाइना से एक बार आ, आ, धोखा मिल चुका है और फिर पाकिस्तान भी बार बार अपनी हरकतें कर रहा है। तो उस सेंस में जवानों को भी यहाँ के जो पीएम है वो मोटिवेट कर रहे हैं। और इसके साथ में जो किसान हैं, क्योंकि उस समय जो अमेरिका था, अमेरिका ने मना कर दिया था गेहूं देने से, और रशिया से आ, कुछ हद तक आया, लेकिन रशिया के पास में ज़्यादातर उस तरह की लैंड नहीं है जहाँ पर वो पैदा कर सके, ज़्यादातर आइस है। तो और अमेरिका ने इसलिए मना किया था क्योंकि जो जब संयुक्त राष्ट्र में वोटिंग होती थी तो इंडिया एक तरह से रसिया का फेवर करता था। इंडिया मिड पाथ पे चलता था तो ज़्यादातर रसिया के फेवर में कभी-कभी चला जाता था और ज़्यादातर तो रसिया से ही था। इसके बाद में 1962 में फ्रेंडशिप ट्रीटी होती है 20 साल के लिए। अगर इंडिया पे कोई आक्रमण कर रहा है तो समझ लीजिए रसिया पे कर रहा है, इस तरह से रहता है। तो उसी की वजह से, उसी ट्रीटी की वजह से जो यूएस की सेवन फ्लीट आई थी वे ऑफ बंगाल में, लेकिन लौट के चली गई थी। और बांग्लादेश बनाने में एक तरह से उस ट्रीटी का ही कोर, एक तरह से बैकबोन थी। तो ये सारी चीज़ें थी और तो इस सेंस में यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हुई। और फिर आप देखते हैं इंदिरा गांधी जी आती हैं जब जवाहरलाल जवाहरलाल नेहरू की डेथ के बाद में लाल बहादुर शास्त्री जी आते हैं और उनकी डेथ के बाद में जो ताशकंद में एक तरह से मिस्ट्री है कैसे क्या हुआ, उसमें उनके बाद में इंदिरा गांधी जी आती हैं। फिर ये फोर्थ टर्म में रहती हैं और फिफ्थ टर्म में रहती हैं। 1967 के इलेक्शन में जीतती हैं और फिर 1971 में। फिर 1977 में जब इलेक्शन होता है, क्योंकि 1971 के जो इलेक्शन होते हैं उसमें पाया जाता है कि इंदिरा गांधी जी एक तरह से इन्होंने सरकारी मशीनरी का गलत उपयोग किया है। इनके खिलाफ में राज नारायण जो जयप्रकाश जेपी आपने सुना होगा पटना के, वो खड़े रहते हैं इनके अगेंस्ट। तो वो वो ऐसा एलिगेशन लगाते हैं कि बहुत सारी चीज़ों में से एक तरह से बहुत सारी गवर्नमेंट मशीनरी का यूज़ किया गया है गवर वोट को मैनिपुलेट करने के लिए और जीतने के लिए। तो और वहाँ पे इलाहाबाद हाई कोर्ट में ये मामला जाता है और फिर इंदिरा गांधी को ऐसा जजमेंट आता है कि आप मतलब एक तरह से आपका ये पाया जाता है आप गिल्टी हैं, आप पीएम तो रह सकती हैं लेकिन आ, कोई भी लेजिस्लेचर से रिलेटेड वर्क नहीं कर सकती हैं, आप लोकसभा में जा नहीं सकती हैं। तो इस तरह की बहुत सारी कंडीशन होती है। और फिर 1975 से लेकर 1977 तक फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट होता है, इमरजेंसी लगाई जाती है और बहुत ही काले दो साल जाते हैं। पेपर न्यूज़ जितनी भी तरह की चीज़ें जो विपक्ष है वो एक तरह से जेल में ही रहता है दो सालों तक। और फिर 1977 में जब इलेक्शन होता है तो जो जनता पार्टी है उसका कोएलिशन से गवर्नमेंट बनती है, लेकिन ये भी लड़खड़ाती हुई चलती है। और फिर 1980 आते आते ये भी एक तरह से अपना टर्म पूरा नहीं कर पाती है, बहुत ही मुश्किल से पूरा करती है। इसमें मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री होते हैं और फिर चौधरी चरण सिंह जो किसान थे। और एक तरह से फिर इस तरह से सेवन्थ लोकसभा होती है। फिर अगर आठवीं लोकसभा की बात करें तो उसमें राजीव गांधी जी आते हैं और इसके राजीव गांधी जी के पहले 80 से लेकर चौरासी तक, क्योंकि 1984 में जो अमृतसर में जो ऑपरेशन ब्लू स्टार होता है उसके बाद में इंदिरा गांधी जी के गार्ड ही इनको गोली मार देते हैं, जिससे इनका एक तरह से इनकी डेथ हो जाती है। और फिर 1984 में राजीव गांधी को, उनके बाद ही राजीव गांधी को पीएम बना देते हैं। और फिर बाद में जब 1984 दिसंबर में इलेक्शन होते हैं तब भी यही जीत के आते हैं। और फिर जो नाइन्थ होती है लोकसभा, वो 1989 में बीपी सिंह और चंद्रशेखर बनते हैं, क्योंकि अब यहाँ पर देखते हैं राजीव गांधी जी नहीं हैं, क्योंकि इनका भी असैसिनेशन हो जाता है लिट्टे द्वारा। ये तमिलनाडु में एक रैली कर रहे होते हैं, तभी एक लड़की आती है और वो अपने एक तरह से माला पहनाना चाहती है और वो ह्यूमन बम रहती है उसके माला में, और उसमें भी बम रहता है, अपने आप में बांधे रहती है और फिर दबाती है रिमोट और अपना तो उड़ ही जाती है, साथ में राजीव गांधी जी की भी एक तरह से डेथ हो जाती है उस इंसिडेंट में। और इसके बाद में जो नाइन्थ लोकसभा होती है 1989 में, उसमें बीपी सिंह प्रधानमंत्री बनते हैं और फिर उनके बाद में चंद्रशेखर बनते हैं। और फिर टेंथ होती है जो 1991 में, उसमें पीवी नरसिम्हा राव। पीवी नरसिम्हा राव एक तरह से यही इंडियन इकोनॉमी को लिबरलाइज करते हैं, ओपन करते हैं एक तरह से कि कोई भी विदेशी कंपनी है आए और निवेश करे। तो यहाँ से जो एलपीजी होता है, लिबर लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, वो एलपीजी रिफॉर्म यहीं से, इन्हीं के टर्म से शुरू होता है। और इसके बाद में जब एलेवेंथ आता है तो उसमें 1996 में अटल बिहारी वाजपेयी, एच डी देवगौड़ा और जो एल आई के गुजराल, ये तीन लोग इस उन्नीस सौ छियानवे से लेकर उन्नीस सौ अंठानवे तक रहते हैं। जैसे अटल जी ही 1998 में फुल फ्लेज 1998 से लेकर नाइनटीन दो हज़ार चार तक रहे हैं और एक तरह से भारत के प्रधानमंत्री। लेकिन इससे पहले भी वो रह चुके हैं, एक बार तेरह दिन के लिए थे और एक बार सिर्फ एक वोट से इनकी सरकार गिर गई थी। तो इस तरह से था। और फिर जब आपकी जब फोर्टीन लोकसभा आती है 2004 में, उस समय कांग्रेस में जान फूंकती हैं जो श्रीमती सोनिया गांधी हैं ये। और एक तरह से देखिए कांग्रेस आप देखते हैं यहाँ से 1984 के बाद में अपना डिक्लाइन कर जाती है और पीवी नरसिम्हा राव के समय में रहती है, लेकिन जो कोएलिशन और यूपीए में दूसरे दल भी आ जाते हैं, क्षेत्रीय दल भी आ जाते हैं। लेकिन बाद में 2004 में एक तो अटल बिहारी वाजपेयी की एनडीए गवर्नमेंट रहती है और इंडिया शाइनिंग का नारा देती है और एक तरह से लगता है कि हार जाएगी कांग्रेस इस बार भी, लेकिन 2004 में उनके नेतृत्व में चुनाव जीतते हैं, मैं ये कहना चाहता हूँ। और फिर फिफ्टींथ लोकसभा 2009 में, उसमें भी कांग्रेस ही अपने यूपीए घटक दलों के साथ में चुनाव में जाती है और चुनाव जीतती है। लेकिन दस साल तक और मनमोहन सिंह रहते हैं यहाँ पर प्रधानमंत्री। और इस समय जो अगर आप रिलीजन वाइज देखें तो इस समय जो अब्दुल कलाम हैं, वो रहते हैं प्रेसिडेंट, मनमोहन सिंह रहते हैं प्रधानमंत्री, और एक तरह से और सारी ही डिवीज़न रहती हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी सबका रिप्रेजेंटेशन था, इस तरह से आप देख सकते हैं। और फिर सिक्सटीन दो हज़ार चौदह में, क्योंकि 2009 और 2004 से लेकर 2014 तक ये 10 साल में टू जी स्कैम और दुनिया भर के घोटाले होते हैं, बहत्तर लाख करोड़ और पता नहीं क्या क्या। तो इसकी वजह से एक तरह से जनता में बहुत ही एंटी इनकम्बेंसी भी रहता है। एक तो दस साल से कांग्रेस रूल कर रही होती है, और फिर मोदी लहर आती है 2014 में, और ये वादा करते हैं अच्छे दिन। इसके बाद में और चौदह सॉरी वो अठारह लाख रुपए, सोलह लाख रुपए का कि स्विस बैंक से हम ब्लैक मनी लेके आएंगे। फिर इस तरह के वादों से, और फिर कांग्रेस और कांग्रेस समेत यूपीए बहुत उनकी बुरी हार होती है, बहुत सारी सीटें हार जाते हैं। और इसके बाद में जो 2014 का इलेक्शन होता है वो मोदी लहर की वजह से जीतते हैं एनडीए। और फिर इसके बाद में चौदह, पंद्रह, पंद्रह चलता है। पंद्रह में ज़्यादातर खातों और जो जिनके खाते नहीं खुले रहते हैं जनधन, उससे रिलेटेड काम होता है। 2016 आता है, सोलह में डिमोनेटाइजेशन होता है आठ नवंबर को, उसमें आप पाँच सौ और हज़ार के नोट बंद होते हैं, लेकिन उसका एक्चुअल कुछ फ़ायदा होता नहीं। शक्तिकांत दास जिन्होंने एक तरह से आ, कहा था कि नोटबंदी अच्छी होगी, बहुत अच्छी साबित होगी, इससे काला धन एक तरह से सफ़ेद होगा। और फिर गवर्नमेंट ने बार बार इंस्टांस भी बदला कि पहले तो कहा कि नोटबंदी से जिन लोगों ने पैसे दबा के रखे हैं उनका एक तरह से भांडा फोड़ होगा, बाहर आएगा। लेकिन बाद में फिर कहा कि हम डिजिटल इंडिया को प्रमोट कर रहे हैं, इससे डिजिटल ट्रांजैक्शन होगा, ये होगा, वो होगा। तो ये सारी चीज़ें बताई गई। फिर 2017 आता है, 2017 में एक जुलाई को जीएसटी आता है। तो जीएसटी आने के बाद में बहुत सारी चीज़ें सही होती हैं, गवर्नमेंट के पास में टैक्स जाता है, क्योंकि इसके पहले आ, आप मान लीजिए कोई चीज़ ख़रीद रहे हैं, मान लीजिए आप एक कार ख़रीद रहे हैं, तो उस पर जीएसटी ना होने के आ, समय आ, लोग कैश दे देते थे और कैश से ख़रीद लिए, या किस तरह से अपना दूसरा रास्ता जो ब्लैक रास्ता होता है वो कर लेते थे। लेकिन जीएसटी आने के बाद में बहुत सारी चीज़ें हुई हैं। तो इस तरह से जीएसटी का अच्छा है, लेकिन बहुत सारे व्यापारी जो छोटे हैं उनको अभी भी नहीं समझ में आ रहा है। जैसे कांग्रेस गवर्नमेंट के जो प्रेसिडेंट हैं राहुल गांधी, अभी तो नहीं है, उन्होंने क्विट कर दिया है, अभी इस समय कोई नहीं है।
चल रहा है बस। तो उस, उन्होंने इसे गब्बर सिंह टैक्स कहा है। और लोग, आम लोगों को थोड़ा तकलीफ़ें हो रही हैं, लेकिन अभी गवर्नमेंट भी बार बार स्लैब चेंज कर रही है बार बार उसको मॉडिफिकेशन कर रही है, देखते हैं कब तक क्या होता है। इसके बाद में 2018 आता है 19 आता है 19 में इलेक्शन होने होते हैं और 2018 में भी एक दो फैसले लिए जाते हैं और 19 में जो 370 है 35 ये है और क्योंकि इसी समय नेशनलिज्म बहुत हाई होता है और एयर स्ट्राइक होता है, उसके पहले सर्जिकल स्ट्राइक भी हो चुका होता है। तो इन पाँच सालों में ये कहानियाँ होती हैं। फिर आता है 2019 इलेक्शन होते हैं यूपीए, फिर हारती है और एनडीए फिर गवर्नमेंट में आती है, मतलब दोबारा अपना सेकेंड टर्म भी आती है 2024 तक रहने के लिए। फिर 2019 और 2020 आते ही बहुत सारे जो भी वायदे होते हैं और 2019 में ही जो फेमस जजमेंट होता है, अयोध्या का वर्डिक्ट होता है, वो भी आता है। और इसके बाद में 2019 के अंत में दिसंबर में ही, मार्च में ही आ जाता है चाइना में कोविड नाइन्टीन, लेकिन इसीलिए उसका नाम ही नाइनटीन है क्योंकि 2019 में आया है। लेकिन यहाँ पहुँचते पहुँचते उसे दिसंबर लगता है और फिर दिसंबर और फिर 23 मार्च 22 मार्च 2020 शुरू होता है लंबा लॉकडाउन, फिर 20 चलता है पूरा और इसके बाद 21 आता है। 21 में भी जो दूसरा लहर है वो आता है। तो अभी इस तरह की चल रही है। और भी जो प्रेजेंट गवर्नमेंट चल रही है एनडीए की, इसकी बहुत सारी महत्वाकांक्षी योजनाएँ हैं, जैसे पार्लियामेंट को रिव्यूल्ड करना, इसके अलावा जो और सारे रीजनल हैं, जीएसटी स्लैब है, और इसके अलावा बहुत सारे इनके अपने भी एजेंडे हैं। गवर्नमेंट कोई भी आती है, एनडीए का अपना एजेंडा होता है, यूपीए का अपना एजेंडा होता है। तो ये एक तरह से क्योंकि ये अपने वोट बैंक पे कंसर्न होते हैं और उसी को देख के वोट बैंक ही मेन केंद्र बिंदु रहता है किसी भी पॉलिसी का। और बहुत सारी पॉलिसी एक तरह से इंस्पायर भी होती हैं लोगों की मदद के लिए, लेकिन अल्टीमेटली पार्टियों को चुनाव जीतना होता है तो वो ज़्यादा उनका कंसर्न होता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो अभी देखते हैं कि 2024 से पहले ये इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस तक क्या होता है और भी नेशनलिज्म कितना हाई होता है और कितनी सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। और फाइनली अभी तो वैक्सीनेशन काफ़ी अच्छा चल रहा है। तो ये सारी चीज़ें मैंने एक सिस्टम में आपको दिखाया और बताया। तो आशा करता हूँ इसमें आपको कुछ समझ में आया होगा ज़रूर। अगर हम फिर लौटते हैं अपने जो डिस्ट्रिक्ट का एनालिसिस कर रहे थे, तो 2009 में राकेश पांडे ये बहुजन समाज पार्टी से यहाँ से जीतते हैं। फिर 2014 में हरि ओम पांडे बीजेपी से और फिर 2019 में रितेश पांडे बहुजन समाज पार्टी से। तो आप देख सकते हैं बीजेपी यहाँ पर एक बार आई और उसके पहले बीएसपी बीएसपी तो बीएसपी का भी काफ़ी एक तरह से यहाँ पर है। अगर हम हिस्ट्री की बात करें इस ज़िले की तो ये जो ज़िला है ये एक तरह से नदियों के किनारे पे बसा है और इसको एक तरह से जो यहाँ पे पुरुषोत्तम श्री राम नाम के एक पोएट हैं, वो यहाँ पे रहे हैं। इनको थॉमस तामस सारू टोडा के नाम से भी जाना जाता है, टाइटल दिया जाता है और एक तरह से साधना ऋषियों के लिए, मुनियों के लिए साधना का केंद्र रहा है। और इसके बाद में ये जो सारू रिवर है, घाघरा रिवर है और तमस रिवर है, यही मेडिटेशन प्रोवाइड कराती है क्योंकि बहुत शांत है, उपजाऊ भी है और ये सारी नदियाँ हैं तो दोआब बनाती हैं और यहाँ पे काफ़ी एग्रीकल्चर गतिविधियाँ होती हैं। और इसके बाद में अगर देखें Ambedkar nagar ज़िले का जो एक तरह से ऑफशोर है वो सलालू सारू है, तमसा अपने नदी पहले ही देखा और इस तरह से ये डिस्ट्रिक्ट का आप देखते हैं कि ज़्यादातर नदियाँ हैं और ज़्यादातर यहाँ के डैम हैं, इस ये सारी चीज़ें हैं। हम देखें ये ज़िले बनने से पहले ये कहाँ था, तो ये अयोध्या फैज़ाबाद डिस्ट्रिक्ट के अंडर में पहले था। इसके बाद में जब उस समय क्या हुआ, अकबरपुर और टांडा इस एरिया को दो ज़िले दो तहसील में बांटा गया और फिर 22 जून 1989 को उस समय के चीफ मिनिस्टर ने इसको एक तरह से अकबरपुर को और लोगों की डिमांड थी बहुत सारी कि टांडा को और अकबरपुर को एक में स्प्लिट किया, इसके बाद में फिर दो अलग होते हैं, लेकिन उस समय स्प्लिट किया, एक में जोड़ा और फिर इसको एक अलग ही तहसील बना दिया जलालपुर। और फिर आगे आगे जैसे ही डिस्ट्रिक्ट क्रिएशन की मांग होती गई तो उस समय सात दिसंबर उन्नीस सौ पंचानवे में जो मोतीलाल वोरा गवर्नर थे, उन्होंने इसको एक तरह से टांडा तहसील के नाम से बनाया। और फिर जो मंडलायक थे, उन्होंने एक जनवरी 1996 को एक तरह से आलापुर तहसील को बनाया और फिर 2007 को बेटी तहसील कंस्ट्रक्ट हुआ और ये बेटी तहसील अकबरपुर तहसील का ही हिस्सा था। और इसके बाद में पाँच तहसील हुई इस तरह से और 930 ग्राम पंचायत हुई और सत्रह सौ संतावन रेवेन्यू विलेजेस हुए जो नाइन डेवलपमेंट ब्लॉक में बटे हुए हैं, मतलब यहाँ पे नौ ब्लॉक हैं। और इसी के साथ में अगर हम इसका हिस्ट्री पीछे देखें तो जो सिक्स सेंचुरी भी है, इसमें सिक्स सेंचुरी में यहाँ पर जो रीजन था ये बहुत ही एक तरह से घना जंगल था, ज़्यादातर आबादी नहीं थी। जब अकबर यहाँ पर आया, क्योंकि 1526 में बाबर जो मुग़ल की एक तरह से दिल्ली की गद्दी पे बैठता है बाबर 1526 में, और उसके बाद में अकबर आता है तो अकबर पंद्रह में यहाँ आता है इस एरिए में। तो वो भी एक तरह से बताता है कि ये तिराहा है और यहाँ पे एक मॉस्क का कंस्ट्रक्ट करता है। तहसील तिराहा के बगल में अभी भी बनी हुई है। तो वो सारी चीज़ें हैं ये। और फिर मुस्लिम रूलर यहाँ पर इमामबाड़ा बनाते हैं, मॉस्क बनाते हैं, ईदगाह, धर्मशाला। इसके बाद में ब्रिटिशर्स आते हैं तो वो schools, hospital, bridge, tehsil, block, railway station. Railway station ये ज़्यादातर बनाए थे। और आप देखें, अगर आप नेशनल इंटीग्रेशन पढ़ेंगे या समझेंगे तो नेशनल इंटीग्रेशन में सबसे एक तरह से कोर लिंक होती है रेलवे। आप देखिए बहुत सारी जैसे सिक्किम है, अभी तक वहाँ पर रेलवे की ट्रैक नहीं पहुँच पाई थी, अभी पहुँची है। और अभी हाल ही में दो तीन साल पहले वहाँ पर एयरपोर्ट की भी सुविधा शुरू हुई है। और जबकि सिक्किम में एक ही कंस्टिट्यूएंसी है, एक ही मतलब लोकसभा का वहाँ से सांसद चुन के आता है, लेकिन वो भी एक एक तरह से स्टेट है। तो ऐसे ही जो तह जो रेल है, रेलवे ने इंटीग्रेट किया था इंडिया को पूरी तरह से। और अभी भी अंग्रेज़ों के समय की एक तरह से जो पटरियाँ हैं वो चल रही हैं, यूज्ड में हैं बहुत सारी अभी भी, तब से लेकर अब तक बहुत सारी मॉडिफिकेशन की हुई हैं जो इंडियन रेलवे है उसने किया है। लेकिन अभी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आ, मतलब पुरानी ही है, मीटर गेज पे चल रही हैं कुछ कुछ, उनको ब्रॉड गेज पे कन्वर्ट करना और मॉडिफिकेशन करना, उसको वर्ल्ड लेवल के बनाना, तो ये सारी चीज़ें होनी अभी भी बाकी है। इंफ्रास्ट्रक्चर अभी भी एक तरह से हाईली हाईली बिल्ड नहीं है, तो ये मैं कहना चाह रहा हूँ यहाँ पे। और फिर 1947 में जब लोकल सिटीज़न यहाँ पे अपनी आज़ादी की सांस लेना शुरू किए, तो यहाँ पे उन्नीस सौ बावन में 1952 में इलेक्शन होता है और फिर यहाँ पे लाइवलीहुड एलिमिनेशन बिल आता है, जिससे यहाँ का लेबर हैं, पुअर हैं और जो लैंडलेस पीपल हैं उनको एक तरह से ज़मीनें दी जाती हैं। क्योंकि जो पहले मुख्यमंत्री थे यहाँ के, वो उनका ज़्यादातर यही ज़ोर था कि लोगों को, लोगों के पास ज़मीनें हों, लोग जो किसान है जो हल चलाता है वही उस जोत का मालिक हो, तो इस तरह से था। और फिर जो Ambedkar nagar है इस तरह से धीरे धीरे इवॉल्व हुआ और फिर ये एक तरह से है। और Ambedkar nagar को एक तरह से नेशनल हॉरिजन पे भी देखा जाता है, बहुत सारी चर्चाएँ रहती हैं इसके बारे में। तो इस तरह से ये आज का सेगमेंट ख़त्म होता है। थोड़ा बड़ा हो गया है चार पाँच मिनट, उसके लिए मैं अगली बार कम ही करूँगा, लेकिन मैं थोड़ा कवर करने लगा था दूसरी चीज़ें। तो बहुत बहुत धन्यवाद, आशा करता हूँ आपको कुछ समझ में आया होगा। इसी के साथ में जय हिंद।